हेलो बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है एप्लीकेशन ऑफ गॉसेस लॉ। हमें क्या निकालना है, गॉसेस लॉ से जितने भी electric field के फार्मूले हैं वो निकालने हैं, उसके एप्लीकेशन अब हमें यहाँ पे पढ़ने हैं। पहला एप्लीकेशन ये है, field due to an infinitely long straight uniformly charge wire. एक यूनिफाइन, एक इनफाइनाइट लॉन्ग वायर दिया गया है जहाँ पर हमें क्या करना है, electric field फाइंड करना है, और जो चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ वो यूनिफॉर्म कर दिया गया बिल्कुल, ठीक है। तो सबसे पहले ये जो लिखा हुआ है इसे बाद में समझाएँगे, सबसे पहले फिगर को समझाते हैं, ठीक है। इस फिगर को आप देख लीजिए, फिगर ये हमने बना रखा है पहले से। एक हमने क्या लिया है, इनफाइनाइट लॉन्ग वायर लिया है जिस पर चार्ज यूनिफॉर्मली चार्ज डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, plus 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 plus. अब हम क्या करते हैं, एक देखो ये प्लस चार्ज दिया गया है। अब भाई प्लस चार्ज की वजह से जो electric field की डायरेक्शन होती है वो किधर होती है, electric field डायरेक्शन जो होती है वो आउटवर्ड डायरेक्शन में होती है, मतलब इस तरीके से होगी। प्लस चार्ज की वजह से यूनिफॉर्म electric field जो होता है वो उसकी जो डायरेक्शन होगी वो आउटवर्ड डायरेक्शन में होगी। ये देखो electric field की डायरेक्शन बाहर की तरफ है। इसी तरीके से प्लस चार्ज की वजह से electric field की डायरेक्शन आउटवर्ड इस तरीके से होगी ना, इस तरीके से होगी, मान लिया इस तरीके से होगी, इस तरीके से, हम्म, ठीक है, हो गया। ये सब क्या है, electric field लाइन दिखाया गया ये, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये चार्ज कैसा दिया गया है, चार्ज प्लस का दिया गया है, चार्ज प्लस का दिया गया है, इसकी वजह से जो electric field की डायरेक्शन होगी वो आउटवर्ड डायरेक्शन में होगी, ठीक है। हमने मान लिया electric field इस प्लस चार्ज की वजह से इधर आउटवर्ड और उतना ही इधर आउटवर्ड। अब हमने क्या कर लिया, माना कि कोई पी पॉइंट है, कहां पर है, हमने मान लिया यहां पर पी वन पॉइंट है। इस पी वन पॉइंट पर हमें क्या करना है, electric field फाइंड करना है। मान लिया हमने डिस्टेंस यहां पे क्या है, आर है। उतना ही जितना यहां पे डिस्टेंस आर माना है उतना ही डिस्टेंस का एक एलिमेंट पी टू ले लेते हैं यहां पर, ठीक है। यहां पे एक एलिमेंट पी टू ले लिया। अब हमें करना क्या है, यहां से भी डिस्टेंस वही रहेगी, सेम आर रहेगी। इस पी पॉइंट पर पी वन पर और पी टू पर, चाहे तो पी वन पर निकालो चाहे तो पी टू पर, सेम ही निकलेगी। हमें यहां पर electric field intensity फाइंड करना है, ये मेरा क्वेश्चन है, ठीक है। तो अगर हमें क्या करना है, यहाँ पे electric field फाइंड करना है, और गॉसेस लॉ जो होता है, जो गॉसेस लॉ होता है वो केवल थ्री डायमेंशनल के लिए होता है या फिर गॉस क्लोज लूप के लिए होता है। गॉस लॉ तो यहाँ पे अभी लग नहीं पाएगा फार्मूला बनाने के लिए, तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक गॉसियन सरफेस, एक इमेजिनरी गॉसियन सरफेस क्या करना पड़ेगा, मानना पड़ेगा। तो इमेजिन करना पड़ेगा हमें गॉसियन सरफेस, वो हम किस तरीके से इमेजिन कर पाएँगे। देखो हम क्या करते हैं, electric field चारों तरफ इस डायरेक्शन में है, तो हम यहाँ पे इसे मिला लेते हैं इस लाइन को, ठीक है, इस तरीके से मान लिया हमने, ये हो गया।
अगर P1 P2 पे ही देख लेते हैं यहाँ पे, तो हमने इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर ली और एक सरफेस बना लिया, गॉसियन सरफेस इस तरीके से। देखिए क्लोज लूप सिलेंड्रिकल फॉर्म में बना ले रहे हैं, क्लोज लूप सिलेंड्रिकल फॉर्म में बना लिया इस तरीके से। और अब हमने देखा कि एक सरफेस देखो ये वाला हो गया, एक सरफेस तुम्हारा ये वाला हो गया, और एक सरफेस यहां से लेके यहां तक हो गया, ठीक है। पहला सरफेस यहां से, दूसरा सरफेस यहां से, तीसरा सरफेस यहां से, ठीक है। और जो वायर है उसकी जो लेंथ दी गई है वो एल दी गई है। क्या दी गई है? रेड पेन, रेड पेन से हम आपको दिखा देते हैं। जो वायर की लेंथ है वो किससे दिखाई गई है? स्मॉल एल से दिखाई गई, ठीक है। जो इनफाइनाइट लेंथ का वायर है वो इस तरीके से मान लिया, ठीक है। लेंथ दे दी, ये रेडियस आर हो गई, ये पी पॉइंट हो गया, और हमें इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी फाइंड करनी है। उसके लिए हमें सरफेस मानने पड़ेंगे। गॉसियन सरफेस कौन सा ये मान लिया हमारे पास ये सरफेस S1 है, ठीक है। ये वाला सरफेस S2 है, ये फ्लैट सरफेस S1 और S2 मान लिए, ठीक है। और <clears throat> ये वाला सरफेस हमने मान लिया S3। पहला सरफेस S1 माना, दूसरा S2 माना, तीसरा S3 माना, ठीक है। यहां तक क्लियर हुआ। अब हमने इस पॉइंट का एलिमेंट एक ले लिया और यहां पे चेक करते हैं। देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन प्लस चार्ज की वजह से किधर होगी? आउटवर्ड डायरेक्शन होगी, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन हो गई इस डायरेक्शन में, क्योंकि प्लस चार्ज है और प्लस चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन आउटवर्ड हो गई। अब हमें निकालना क्या? एरिया वेक्टर, और एरिया वेक्टर हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर लिया जाता है इस तरीके से। तो डीए की वैल्यू यहां पे हो गई। अब देखो ई और डीए के बीच में जो एंगल बन रहा है वो कितना बन रहा है? 90 डिग्री बन रहा है। इसी तरीके से सरफेस S2 का देख लेते हैं। कोई हमने एक स्मॉल एलिमेंट ले लिया, छोटी सी एरिया डीए ले ली। अगर यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे देखेंगे प्लस चार्ज की वजह से आउटवर्ड डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। अगर डीए की बात करेंगे एरिया वेक्टर बाहर की तरफ, क्योंकि ये सरफेस के क्या होता है, ये सरफेस है, सरफेस के परपेंडिकुलर होता है। यहाँ पे एंगल कितना बन गया? 90 डिग्री का बन गया। इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर के बीच में एंगल बन गया 90 डिग्री का। अब तीसरी सरफेस की तरफ बढ़ते हैं। तीसरी सरफेस में अगर देखें, हमने स्मॉल एलिमेंट यहां पे ले लिया, ठीक है। तो यहां पे अगर हम देखें इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन इस प्लस चार्ज की वजह से आउटवर्ड डायरेक्शन में, और यही सरफेस है, इस सरफेस के परपेंडिकुलर एरिया वेक्टर, मतलब डीए की भी डायरेक्शन इधर, ई की डायरेक्शन इधर, डीए की डायरेक्शन अगर, अगर ई की भी डायरेक्शन इधर है, ये ई की डायरेक्शन हो गई और ये डीए की डायरेक्शन हो गई। अब देखो ई और डीए, ई और डीए दोनों एक ही डायरेक्शन में है, तो थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी सरफेस एस थ्री के लिए? थीटा की वैल्यू हो जाएगी जीरो, ठीक है।
मतलब कहने का ये है कि यहाँ पर पहली सरफेस S1 पर एंगल जो बन रहा है वो 90 डिग्री बन रहा है, सरफेस S2 पर एंगल जो इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर के बीच में बन रहा है वो भी 90 डिग्री का बन रहा है। और तीसरे सरफेस पे देखते हैं S3 पर, तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड और डीए का जो एंगल बन रहा है वो थीटा की वैल्यू हो रही है जीरो। यहाँ तक आपके बात समझ में आ गई होगी। अब थ्योरी पर चलते हैं। पूरे फिगर को अगर आप समझ गए होगे तो थ्योरी पढ़ लेते थोड़ी सी। सबसे पहले हमने क्या कंसीडर किया है, देखो, consider an infinitely long thin wire. हमने सबसे पहले एक कोई लॉन्ग थिन वायर कंसीडर कर लिया है, ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। यूनिफॉर्म लीनियर चार्ज डेंसिटी, जिसकी जो लीनियर चार्ज डेंसिटी है, यहाँ पर जो चार्ज है ना, यहाँ की लीनियर चार्ज डेंसिटी लेमडा दी गई है, ठीक है। फिर लिखा to calculate field due to this wire, और हमें करना क्या है, फील्ड फाइंड करना है due to this wire at any point P. किसी पी पॉइंट पर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है, ठीक है। तो ये पी पॉइंट है ना, यहाँ पर, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है। फिर उसके बाद लिखा we consider a pair of line element P1 and P2। फिर हमने क्या करा कि लाइन एलिमेंट P1, ये P1 हो गया और ये P2 हो गया, ठीक है, यहाँ पे लिख देते हैं P2 हो गया। लाइन एलिमेंट P1 और P2 हमने मान लिए, ठीक है। उसके बाद of the wire and equal distance on the either side of the arbitrary origin O, और ये ओरिजिन मान लिया हमने, यहाँ पे ओरिजिन ओ मान लिया, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आर है तो यहाँ से भी यहाँ तक की डिस्टेंस आर मान ली, ठीक है। अब लिखते हैं लेट अस कंसीडर, और हमने कंसीडर किया एक right circular close cylindrical of radius R and length L with the infinite long line of charge its axis. फिर हमने कंसीडर किया एक गॉसियन सरफेस को, ये गॉसियन सरफेस है, और उसके बाद एक क्या करा हमने, लूप जब बना लिया है तो इसकी लेंथ मान ली एल, ये जो तार है यहाँ से यहाँ तक का, इसकी लेंथ हमने क्या मानी है, एल मान ली है। और जो चार्ज है वो उसकी चार्ज डेंसिटी, चार्ज डेंसिटी आपने पढ़ा होगा, लीनियर चार्ज डेंसिटी की अगर वैल्यू की बात करें तो लेमडा बराबर क्या होता है, क्यू अपॉन एल होता है, चार्ज पर यूनिट लेंथ होता है। लेमडा की वैल्यू क्या होती है, चार्ज डेंसिटी बोल सकते हो या फिर लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन भी बोल सकते हो। लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, चार्ज अपॉन यूनिट लेंथ होता है, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। अब बात करते हैं due to flat surface S1 and surface S2 both have angle between E and DA are 90 degree. जैसा कि आपको अभी फिगर में हमने बताया था कि अगर ई और डीए के बीच में एंगल देखते हैं सरफेस S1 के और S2 के बीच में, तो सरफेस S1 ये थी, अगर यहाँ पे बात करें ई इधर था और डीए इधर था, यहाँ पे 90 डिग्री बन रहा है। और सरफेस S2 में भी देखते हैं तो यहाँ पे भी क्या बन रहा है, 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, कहाँ कहाँ, ए और ई और डीए के बीच में, ठीक है। तो यही लिखा है due to flat surface S1 and S2 both have angle between E and DA are 90 degree. Then flux क्या होगा, चलो फ्लक्स का फार्मूला पता ही है आपको। फ्लक्स बराबर क्या होता है, फाई बराबर होता है E डॉट डी ए।
जब डॉट हटाते हैं तो क्या आ जाता है, कॉस थीटा आ जाता है, E D A cos theta. तो सबसे पहले सरफेस S1 के लिए ले लेते हैं, किसके लिए, फ्लक्स हम ले लें सरफेस S1 के लिए, तो फ्लक्स लिखोगे सरफेस S1 के लिए, ठीक है। तो ई लिखोगे, डी ए लिखोगे और कॉस थीटा, थीटा की वैल्यू कितनी है 90 डिग्री, तो यहाँ पे कितना लिख दोगे 90 डिग्री, कॉस 90। और कॉस 90 की वैल्यू आपको पता ही होगी कितनी होती है, flux surface S1 equal to E D A, cos 90 की वैल्यू होती है 0, ठीक है, कॉस 90 की वैल्यू रख दी 0, तो फ्लक्स सरफेस S1 के लिए अगर हम बात करेंगे तो 0 का मल्टीप्लाई किसी में भी करते हैं तो 0 ही आ जाता है, ठीक है। तो पहले वाले सरफेस, सरफेस S1 के लिए, मान लिया ये सरफेस S1 है ना, इस सरफेस S1 के लिए फ्लक्स की वैल्यू 0 आ गई, ठीक है। अब हम निकालते हैं फ्लक्स सरफेस 2 के लिए, तो हम क्या लिखेंगे फ्लक्स सरफेस 2 के लिए, phi equal to S two, और फार्मूला लिख देंगे E D A cos theta. तो फ्लक्स सरफेस S2 के लिए E D A cos 90, और कॉस 90 की वैल्यू आपको पहले से पता है, फ्लक्स सरफेस S2 बराबर ई डी ए और कॉस 90 की वैल्यू हो गई 0। अगर 0 का मल्टीप्लाई ई डी ए में करेंगे तो फ्लक्स क्या आ जाएगा सरफेस 2 के लिए, 0 ही आ गया। तो अब हम इस फिगर को फिर देख लेते हैं। पहले सरफेस के लिए फिगर में देखा हमने कि फ्लक्स जो है 0 निकल के आ गया, दूसरी सरफेस के लिए भी देखा तो यहाँ पे भी वैल्यू क्या निकल आई 0, मतलब ये सरफेस और ये सरफेस हो गया मेरा बेकार, यहाँ पर फ्लक्स की वैल्यू 0 पता लग गई है। अब हम सरफेस S3 के लिए निकालेंगे। सरफेस S3 के लिए अगर आप देखेंगे ई और डी ए दोनों एक ही डायरेक्शन में, मतलब थीटा की वैल्यू क्या हो रही है 0 हो रही है, ठीक है। अब आ जाओ सरफेस S3 के लिए, तो सरफेस S3 के लिए हम लोग देखते हैं, लिखा है due to curve surface S3 have E and D A angle theta equal to 0। मतलब सरफेस 3 के लिए अगर हम देखते हैं तो चलो लिख लेते हैं flux d phi, d phi surface 3, S three का मतलब है surface 3, d phi 3 equal to हो गया E D A cos theta. तो d phi S three surface 3 equal to E D A की वैल्यू निकालनी है, ठीक है, और थीटा में पहले ही पता है तो ई डी ए कॉस 0, ठीक है, कॉस 0, क्यों, थीटा की वैल्यू क्या है 0 दी गई है, ठीक है। तो हो जाएगा d phi S three equal to E D A, cos 0 की वैल्यू क्या होती है लिख दे रहे हैं हम साइड में, कॉस 0 की वैल्यू होती है 1, तो यहाँ पे लिखोगे 1, तो ई और डी ए का मल्टीप्लाई अगर 1 में करोगे तो ई डी ए ही मिल जाएगा, तो d phi S three equal to हो जाएगा ई डी ए। अब हमें क्या करना पड़ेगा, अगर हमें कंप्लीट सरफेस के लिए निकालना है फ्लक्स तो हमें क्या करना पड़ेगा, लिखते हैं, सबसे पहले हम लिख देते हैं electric flux, electric flux over the curve, curved surface, over the curved surface of the cylinder d phi S three equal to E D A बचा है, यही तो बचा है मेरा। तो हमें इसका क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन करना पड़ेगा भाई। अगर तुम्हें कंप्लीट निकालना है फ्लक्स तो क्या करना पड़ता है, डिफ्रेंशिएशन। अगर लिखा है कोई डी पार्ट में लिखा है, डी का मतलब स्मॉल अमाउंट में लिखा है, तो उससे हमें क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेट करना पड़ेगा। तो इंटीग्रेट करेंगे तो डी फाई एस थ्री, और इस तरीके से गोला लगा देते हैं, इसका मतलब होता है कि सरफेस कैसा है, क्लोज है, ठीक है। ई डी ए, इसका भी इंटीग्रेशन कर दो, ठीक है। ई है कांस्टेंट, ई को तो बाहर कर लेंगे। सबसे पहले ये देख लेते हैं, किसी भी चीज का अगर इंटीग्रेशन कर रहे होते तो डी गायब हो जाता है, तो फ्लक्स बच जाएगा। क्या बच जाएगा, flux surface three, flux surface three. E है कांस्टेंट, इसे कर लेंगे बाहर, बचा क्या, इंटीग्रेशन ऑफ डी ए बचा। अच्छा, इंटीग्रेशन ऑफ डी ए के लिए हम लिख लेते हैं साइड में, integration of D A equal to होता है टू पाई आर एल, ठीक है। तो लिख देते हैं एरिया, किसका है ये area, area of the curved, curved surface of the cylinder, of the cylinder, ठीक है। ये कर्व एरिया है, कर्व्ड एरिया है, सरफेस उसका निकालने हैं, तो एरिया जो निकल आ रहा है वो टू पाई आर एल आ रहा है, ठीक है। मतलब इंटीग्रेशन ऑफ डी ए की जगह पर टू पाई आर एल हम लोग पुट कर सकते हैं, ठीक है, पुट कर दो। तो flux of surface three, flux of surface three equal to E, इसकी जगह पर रख दो टू पाई आर एल, ठीक है। यहां तक बात समझ में आ गई। अब हमें करना क्या है, चूंकि अभी आपने यहां पे पढ़ा था थोड़ी देर पहले, ये पढ़ा था कि लेमडा की वैल्यू जो होती है वो क्यू अपॉन एल होती है। अगर यहां से क्यू की वैल्यू निकालें तो क्या निकल आएगा, लेमडा एल निकल आएगा। अभी इसका यूज करेंगे, अभी सिर्फ लिखा रहने दीजिए, लेम क्यू की वैल्यू निकल आई है लेमडा एल। तो आगे देखते हैं फ्लक्स बराबर क्या होता है, फ्लक्स बराबर क्या होता है, फ्लक्स बराबर होता है Q upon epsilon naught. Flux बराबर क्या होता है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट। तो यहां पर हम लोग क्या करते हैं, फ्लक्स की वैल्यू रख दें, तो फ्लक्स बराबर हो जाएगा क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, इधर कितना बचा, ई बचा, इंटू टू पाई आर एल बचा। चूंकि अभी हमने थोड़ी देर पहले ही क्यू की वैल्यू निकाली है, क्या वैल्यू निकाली है, लेमडा एल निकाली है, तो ये वैल्यू पुट कर दो आके यहाँ पे, तो लेमडा एल हो जाएगा।
डिवाइड में क्या हो जाएगा, एप्सिलॉन नॉट हो जाएगा। ऊपर कितना बचा, ई बचा इंटू टू पाई आर एल बचा, ठीक है। अब देखो कैंसिल क्या हो गया, एल से एल कैंसिल आउट हो गया, एल से एल कैंसिल आउट हो गया, तो बचा क्या, ई की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, तो ई तो वहीं पे छोड़ दो, ई की वैल्यू यहीं पे लिख लो, ठीक है। ई बराबर क्या हो जाएगा, लेमडा ऊपर बचा, नीचे क्या बचा, two pi R epsilon naught, क्या बचा, two pi R epsilon naught. यही हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकल के आ गई, equal to lambda upon two pi epsilon naught R. यह जो डेरिवेशन है ये बोर्ड के एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे आप जल्द से जल्द तैयार कर लें और इसे कई बार रिवीजन करते रहना जिससे कि आप भूले भी ना। ठीक।